Hindi Sahitya quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, आपको मेरे चैनल पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, आज हम करेंगे Hindi sahitya के चतुर्थ उत्थान के आधुनिकता बोध के उपन्यास, जिसमें हम देखेंगे उपन्यासों का पार्ट 18। तो ध्यान देंगे दोस्तों अपने अगले उपन्यासकार पर। हमारे अगले उपन्यासकार हैं राजकमल चौधरी। कौन? राजकमल चौधरी। ठीक है, ध्यान से सुने। इनका उपन्यास है दोस्तों, पहले इनका उपन्यास बाद में देखेंगे। ध्यान दें कि ये कैसे उपन्यासकार हैं, तो कवि उपन्यासकार हैं। कौन? राजकमल चौधरी, कवि उपन्यासकार। इनका उपन्यास है नदी बहती थी। नदी बहती थी कब आया उपन्यास? उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में आया हुआ राजकमल चौधरी जी का उपन्यास है नदी बहती थी। ठीक है, जिसमें राजकमल चौधरी जी ने सामाजिक राजनीति विद्रूपता का चित्रण किया है। ठीक है, सामाजिक राजनीतिक विद्रूपता का चित्रण किया है राजकमल चौधरी जी ने अपने उपन्यास नदी बहती थी में। ठीक है, कब आया उपन्यास? उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है, उन्नीस सौ बासठ ईस्वी। फिर है इनका अगला उपन्यास कौन सा? मच, मछली मरी हुई। मछली मरी हुई। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान दें। उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है मछली मरी हुई, जिसमें राजकमल चौधरी जी ने, ध्यान से सुनेंगे, राजकमल चौधरी जी ने समलैंगिकतावादी, ध्यान से सुने, समलैंगिकतावादी स्त्रियों के व्यवहार और मानसिकता का चित्रण किया है। ठीक है, तो ध्यान से सुने, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों। राजकमल चौधरी जी का उपन्यास है मछली मरी हुई, उन्नीस सौ छियासठ में आया हुआ उपन्यास है, जिसमें राजकमल चौधरी जी ने, ध्यान से सुने, समलैंगिकतावादी स्त्रियों के व्यवहार और मानसिकता का चित्रण किया है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है दोस्तों बहुत ही ज्यादा यह उपन्यास। फिर है इनका अगला उपन्यास जो कि सेम ईयर आया, यानी उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में। कौन सा? शहर था शहर नहीं था। शहर था शहर नहीं था। कब आया? उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में। ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये भी, ध्यान रखेंगे दोस्तों। फिर है इनका अगला उपन्यास देह गाथा। कौन सा? देह गाथा। कब आया? तो देह गाथा उपन्यास आया उन्नीस सौ छियासठ में, सेम ईयर, यानी कि उन्नीस सौ छियासठ में राजकमल चौधरी जी के तीन उपन्यास आए। एक कौन सा? एक है मछली मरी हुई, दूसरा शहर था शहर नहीं था, तीसरा उपन्यास देह गाथा। ठीक है, 1966 ईस्वी। अब ध्यान से सुने, राजकमल चौधरी जी ने अपने उपन्यास देह गाथा में मुक्त यौनाचार का चित्रण किया है। किसका चित्रण? मुक्त यौनाचार का चित्रण किया है राजकमल चौधरी जी ने अपने उपन्यास देह गाथा में। ठीक है, ध्यान रखेंगे दोस्तों, 1966 ईस्वी इस उपन्यास का समय है। ठीक, फिर है इनका अगला उपन्यास कौन सा? ध्यान से सुने, ताश के पत्तों का शहर। ताश के पत्तों का शहर। ठीक है, किसका उपन्यास है? तो राजकमल चौधरी जी का उपन्यास है ताश के पत्तों का शहर। ठीक है, ध्यान दें, इनका अगला उपन्यास है दोस्तों कौन सा? बीस रानियों का बाइस्कोप। बीस रानियों का बाइस्कोप कब आया? 1972 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है बीस रानियों के बाइस्कोप। ठीक है, का नहीं के होगा यहाँ पर। ठीक, बीस रानियों के बाइस्कोप, जिसमें राजकमल चौधरी जी ने फिल्म जगत की बदसूरत चीजों और बदसूरत सच्चाइयों की कहानी का चित्रण किया है। ठीक है, एक बार फिर से सुने, राजकमल चौधरी जी ने अपने उपन्यास बीस रानियों के बाइस्कोप, इसमें फिल्म जगत की बदसूरत चीजों और बदसूरत सच्चाइयों की कहानी का चित्रण किया है। कब आया उपन्यास? 1972 में आया हुआ उपन्यास है बीस रानियों के बाइस्कोप। ठीक है, राजकमल चौधरी जी का उपन्यास है। फिर है इनका अगला उपन्यास अग्नि स्नान। कौन सा? अग्नि स्नान। कब आया? 1978 में आया हुआ उपन्यास है अग्नि स्नान। ठीक है, ध्यान रखें 1978 ईस्वी। फिर है इनका अगला उपन्यास एक अनार एक बीमार। एक अनार एक बीमार, ये भी इंपॉर्टेंट उपन्यास है। ठीक है, राजकमल चौधरी जी का उपन्यास है एक अनार एक बीमार। ठीक है, एक बार फिर से सुनेंगे राजकमल चौधरी जी के सभी उपन्यासों को, गौर करेंगे दोस्तों। ध्यान दें, राजकमल चौधरी जो कि कवि उपन्यासकार हैं। कौन है? कवि उपन्यासकार। ठीक, इनका उपन्यास नदी बहती थी उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। फिर है इनके तीन उपन्यास जो कि कब आए? उन्नीस सौ छियासठ में। ठीक है, कौन कौन से? तो दोस्तों मछली मरी हुई, मछली मरी हुई, ठीक है, और फिर है शहर था शहर नहीं था, ठीक है, यह भी 1966 में। फिर है देह गाथा, ठीक है, देह गाथा भी इनका आया 1966 में। फिर आया इनका अगला उपन्यास ताश के पत्तों का शहर, ताश के पत्तों का शहर। फिर है बीस रानियों का, बीस रानियों के बाइस्कोप, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। कब आया? 1972 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है बीस रानियों के बाइस्कोप। ठीक, फिर आया इनका अगला उपन्यास अग्नि स्नान। अग्नि स्नान कब आया? 1978 ईस्वी में, 1978 ईस्वी में। ठीक है, फिर है एक अनार एक बीमार, एक अनार एक बीमार, ये उपन्यास कब आया? तो दोस्तों इसका समय नहीं पता, ठीक है, लेकिन राजकमल चौधरी जी का उपन्यास है। तो ये सभी उपन्यास किसके हैं? ये सभी उपन्यास हैं राजकमल चौधरी जी के। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। ठीक है, अगले उपन्यासकार हैं दोस्तों निर्मल वर्मा। निर्मल वर्मा बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भी। ठीक, अब ध्यान से सुने, निर्मल वर्मा जी का उपन्यास कौन सा? वे दिन। वे दिन उपन्यास कब आया? 1964 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है वे दिन। किसका है? निर्मल वर्मा जी का उपन्यास है वे दिन। ठीक है, जिस जो कि ध्यान से सुने चेकोस्लोवाकिया, ध्यान से सुनो, ध्यान से सुने, चेकोस्लोवाकिया नहीं है, चेकोस्लोवाकिया है। ठीक, ध्यान से सुने, उपन्यास वे दिन में निर्मल वर्मा जी ने, ठीक है, किसको आधार बनाया है? तो दोस्तों चेकोस्लोवाकिया की पृष्ठभूमि को आधार बनाकर इन्होंने उपन्यास की रचना की है। तो हम कह सकते हैं कि चेकोस्लोवाकिया की पृष्ठभूमि पर आधारित उपन्यास है वे दिन उपन्यास। किसका है? निर्मल वर्मा का। कब आया? 1964 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है वे दिन। ठीक है, इसके बाद है इनका अगला उपन्यास, इंपॉर्टेंट है ये भी, कौन सा? लाल टीन की छत। लाल टीन की छत कब आया? 1974 ईस्वी में, ठीक 10 साल बाद, वे दिन उपन्यास के 10 साल बाद उपन्यास आया लाल टीन की छत। ठीक है, जिसमें निर्मल वर्मा जी ने एक वयसंधि की, एक वयसंधि की लड़की की मानसिकता का चित्रण किया है। किसका चित्रण? एक वयसंधि की लड़की की मानसिकता का चित्रण किया है निर्मल वर्मा जी ने अपने उपन्यास लाल टीन की छत में। कब आया उपन्यास? 1974 ईस्वी में। ठीक, फिर है इनका अगला उपन्यास एक चिथड़ा सुख।
कौन सा? एक चिथड़ा सुख। कब आया? उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में, 1979 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। कौन सा उपन्यास? निर्मल वर्मा जी का उपन्यास एक चिथड़ा सुख, जिसमें निर्मल वर्मा जी ने किसकी कहानी कही है? तो ध्यान से सुने, विट्टी, ईश, मुन्नू, ये तीन पात्र हैं इसमें। कौन कौन? विट्टी, ईश, मुन्नू आदि की अधूरी जिंदगियों की कहानी कही है। ठीक है, एक बार फिर से सुने, निर्मल वर्मा जी ने अपने उपन्यास एक चिथड़ा सुख में विट्टी, ईश, मुन्नू आदि की अधूरी जिंदगियों की कहानी का चित्रण किया है। ठीक है, ध्यान रखें, उन्नीस सौ उन्यासी में आया हुआ उपन्यास है एक चिथड़ा सुख। किसका उपन्यास है? निर्मल वर्मा जी का। इसके बाद इनका अगला उपन्यास है, ध्यान दें, रात का रिपोर्टर। कौन सा उपन्यास? रात का रिपोर्टर। कब आया? उन्नीस सौ उन्यासी में आया हुआ उपन्यास है रात का रिपोर्टर। ठीक है, जिसमें निर्मल वर्मा जी ने आतंक, अविश्वास, रहस्य और मानसिक यातना का अंकन किया है। एक बार फिर से सुनेंगे, निर्मल वर्मा जी ने अपने उपन्यास रात का रिपोर्टर में आतंक, अविश्वास, रहस्य और मानसिक यातना का अंकन किया है। कब आया उपन्यास? उन्नीस सौ नवासी में आया हुआ उपन्यास है, यानी 1989 में आया हुआ उपन्यास है रात का रिपोर्टर। किसका उपन्यास है? निर्मल वर्मा जी का उपन्यास है। ठीक है, ध्यान रखेंगे दोस्तों। इसके बाद है इनका अगला उपन्यास, कौन सा? अंतिम अरण्य। अंतिम अरण्य, ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछ लिया जाता है। ठीक, तो ध्यान रखें, 2000 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है अंतिम अरण्य। किसका उपन्यास है दोस्तों? निर्मल वर्मा जी का उपन्यास है अंतिम अरण्य। एक बार फिर से सुनेंगे निर्मल वर्मा जी के सभी उपन्यासों को, गौर करेंगे दोस्तों। ध्यान दें, निर्मल वर्मा, ठीक है, इनके उपन्यास हैं वे दिन उन्नीस सौ चौसठ ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। फिर है लाल टीन की छत उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी। फिर है एक चिथड़ा सुख उन्नीस सौ नवासी ईस्वी। फिर है रात का रिपोर्टर उन्नीस सौ नवासी ईस्वी, सॉरी, एक चिथड़ा सुख कब आया? उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी। ठीक, फिर रात का रिपोर्टर कब आया? उन्नीस सौ नवासी ईस्वी। ठीक, फिर आया इनका उपन्यास अंतिम अरण्य, कब आया? दो हज़ार ईस्वी में। तो दोस्तों ध्यान रखेंगे सभी उपन्यासों को और सभी उपन्यासों के समय को और उपन्यासकार को, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
अगले उपन्यासकार हैं कौन? दुष्यंत कुमार। दुष्यंत कुमार जी के उपन्यास हैं, देखते हैं। तो ध्यान दें, दुष्यंत कुमार कैसे उपन्यासकार हैं? तो कवि उपन्यासकार हैं, यानी ये कवि भी हैं और उपन्यासकार भी हैं। ठीक है, इनका उपन्यास है दोस्तों छोटे छोटे सवाल। कौन सा उपन्यास? छोटे छोटे सवाल। 1964 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है, जिसमें दुष्यंत कुमार जी ने कॉलेज परिसर में पनपते भ्रष्टाचार एवं अनुशासनहीनता का अंकन किया है। ठीक है, एक बार फिर से सुने, दुष्यंत कुमार ने, दुष्यंत कुमार जी ने छोटे छोटे सवाल उपन्यास में कॉलेज परिसर में पनपते भ्रष्टाचार एवं अनुशासनहीनता का अंकन किया है। कब आया उपन्यास? 1964 ईस्वी में। फिर आया इनका अगला उपन्यास, कौन सा? आंगन में एक वृक्ष। आंगन में एक वृक्ष दोस्तों कब आया? उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है आंगन में एक वृक्ष, जिसमें दुष्यंत कुमार जी ने एक स्त्री का एक स्त्री का अपने सौतेले पुत्र के प्रति निश्चल प्रेम का चित्रण किया है। ठीक है, एक बार फिर से सुने, दुष्यंत कुमार जी का उपन्यास है आंगन में एक वृक्ष, जिसमें दुष्यंत कुमार जी ने एक स्त्री का अपने सौतेले पुत्र के प्रति निश्चल प्रेम का चित्रण किया है। ठीक है, बड़ी बात है दोस्तों, बड़ी बात है। अगर इस तरह अगर कोई सौतेली माँ अगर अप, अपने सौतेले पुत्र के लिए निश्चल प्रेम भावना रखती है तो ये बड़ी बात है। ठीक है, क्योंकि अक्सर क्या है कि जो सौतेली माताएं हैं उनका एक समाज में बहुत ही खराब मतलब चित्रण किया हुआ है, एक उनकी इमेज बहुत गलत बना रखी है, जबकि ऐसा नहीं है, सभी माएँ एक सी नहीं होती। ठीक है, तो ये बात भी आपको ध्यान में रखनी होगी। इस वजह से ये उपन्यास इनका खास है। कौन सा उपन्यास? आंगन में एक वृक्ष। ठीक है, आंगन में एक वृक्ष, जिसमें दुष्यंत कुमार जी ने एक स्त्री का अपने सौतेले पुत्र के प्रति निश्चल प्रेम का चित्रण किया है। ठीक है, कब आया उपन्यास? उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है, उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी, ध्यान रखेंगे दोस्तों। फिर है इनका अगला उपन्यास, कौन सा? दोहरी जिंदगी, बहुत ही इंपॉर्टेंट उपन्यास। कौन सा उपन्यास? दोहरी जिंदगी। कब आया? तो इसका समय अभी नहीं पता। ठीक, दुष्यंत कुमार जी का उपन्यास है दोहरी जिंदगी। ठीक है, ध्यान रखेंगे दोस्तों। एक बार फिर से सुन लें दुष्यंत कुमार जी के सभी उपन्यासों को।
गौर करेंगे दोस्तों दुष्यंत कुमार जी के उपन्यास कौन से? पहला उपन्यास है इनका छोटे छोटे सवाल, 1964 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। फिर है आंगन में एक वृक्ष, कब आया? उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है आंगन में एक वृक्ष। फिर है दोस्तों इनका उपन्यास दोहरी जिंदगी, किसका? दुष्यंत कुमार जी का उपन्यास है दोहरी जिंदगी। तो ये उपन्यास है दुष्यंत कुमार जी के, आप ध्यान रखेंगे। ठीक, हमारे अगले उपन्यासकार हैं दोस्तों कौन? श्रीकांत वर्मा। ठीक है, श्रीकांत वर्मा, जिनका उपन्यास है दोस्तों कौन सा? दूसरी बार। दूसरी बार कब आया उपन्यास? 1978 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है दूसरी बार, जिसमें श्रीकांत वर्मा जी ने महानगरों में, ध्यान से सुनेंगे दोस्तों, श्रीकांत वर्मा जी ने महानगरों में स्त्री पुरुष के बीच, ध्यान से सुने, महानगरों में स्त्री पुरुष के बीच उभरने वाले नए संबंधों का चित्रण किया है। ठीक है, महानगरों में स्त्री पुरुष के बीच उभरने वाले नए संबंधों का चित्रण किया है श्रीकांत वर्मा जी ने अपने उपन्यास दूसरी बार में। कब आया उपन्यास? तो दोस्तों 1968 में आया हुआ श्रीकांत वर्मा जी का उपन्यास है दूसरी बार। ठीक है, याद रखेंगे, इनका एक ही उपन्यास है यहाँ पर, तो हम ज्यादा चर्चा अब नहीं करेंगे इस पर। ठीक है, बाकी आप याद रखें। अगले उपन्यासकार हैं दोस्तों कौन? मुक्तिबोध। मुक्तिबोध कौन थे? गजानंद माधव मुक्तिबोध। ठीक है, ध्यान रखेंगे दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। ठीक, इनकी लंबी कविता है अंधेरे में। ठीक है, तो आपको समय मिले तो जरूर पढ़ें। ठीक, तो मुक्तिबोध, मुक्तिबोध इनका उपन्यास है दोस्तों कौन सा? विपात्र। विपात्र उपन्यास है, कब आया? 1970 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है मुक्तिबोध जी का उपन्यास कौन सा? विपात्र। ठीक है, जिसमें मुक्तिबोध जी ने मध्यवर्गीय मानस की आस्था एवं वैचारिक ऊहापोह का चित्रण किया है। ठीक है, एक बार फिर से सुने, मुक्तिबोध जी ने अपने उपन्यास विपात्र में मध्यवर्गीय मानस की आस्था एवं वैचारिक ऊहापोह का चित्रण किया है। कब आया उपन्यास विपात्र? तो दोस्तों 1970 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है मुक्तिबोध का उपन्यास विपात्र। ठीक है, ध्यान रखेंगे।
अगले उपन्यासकार हैं दोस्तों, ध्यान दें, डॉक्टर द्वारका प्रसाद। डॉक्टर द्वारका प्रसाद के उपन्यास हैं घेरे के बाहर। कौन सा उपन्यास है? घेरे के बाहर। घेरा, घेरा होता है ना, ठीक है, तो घेरे के बाहर उपन्यास किसका है? डॉक्टर द्वारका प्रसाद जी का। फिर है इनका उपन्यास दोस्तों, कौन सा? मम्मी बिगड़ेगी। मम्मी बिगड़ेगी। तो दोस्तों जब हम कुछ ऐसा गलत काम कर देते हैं तो अंदर से डरते हैं, ठीक है, और घबराते हैं, घर आने में भी डर लगता है। क्या सोचते हैं कि मम्मी बिगड़ेगी, ठीक है, मम्मी बिगड़ेगी, हो सकता है कि पिटाई भी पड़ जाए, ठीक है ना। तो मम्मी जब बिगड़ती हैं तो उसके बाद की स्थिति आप इमेजिन कर सकते हैं, ठीक है। तो मम्मी बिगड़ेगी उपन्यास किसका है? डॉक्टर द्वारका प्रसाद जी का उपन्यास है मम्मी बिगड़ेगी, ठीक है। तो इस तरह हमने देखा कि डॉक्टर द्वारका प्रसाद जी के उपन्यास हैं घेरे के बाहर और मम्मी बिगड़ेगी, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगले उपन्यासकार हैं दोस्तों महीप सिंह। कौन? महीप सिंह। इनका उपन्यास है दोस्तों यह भी नहीं, इंपॉर्टेंट है, तो गौर करेंगे दोस्तों। महीप सिंह जी ने अपने उपन्यास यह भी नहीं में, कब आया उपन्यास? 1976 ईस्वी में, ठीक है, 1976 ईस्वी में आया उपन्यास है, जिसमें महीप सिंह जी ने स्त्री पुरुष के, ध्यान से सुनेंगे दोस्तों, स्त्री पुरुष के असफल व तनावपूर्ण संबंध का अंकन किया है, ठीक है। महीप सिंह जी ने अपने उपन्यास यह भी नहीं, कौन सा उपन्यास है? यह भी नहीं, इस उपन्यास में स्त्री पुरुष के असफल व तनावपूर्ण संबंध का अंकन किया है, ठीक है, ध्यान रखेंगे दोस्तों, इंपॉर्टेंट बात है। कब आया उपन्यास? 1976 में आया हुआ उपन्यास है यह भी नहीं, जिसके उपन्यासकार कौन है? महीप सिंह, ठीक है, ध्यान दें। इसके बाद अगले उपन्यासकार हैं कौन? रविंद्र कालिया, ठीक है, रविंद्र कालिया। इनका उपन्यास है कौन सा? खुदा सही सलामत है। खुदा सही सलामत है। ये उपन्यास दो भागों में है। कितने भागों में? दो भागों में है। पहला भाग इसका आया 1982 में, ठीक है, जिसमें यानी कि उपन्यास खुदा सही सलामत है उपन्यास है रविंद्र कालिया जी का उपन्यास, जिसके भाग एक में, जो कि 1982 में आया हुआ भाग है, उसमें नारी शोषण का चित्रण किया है। किसका चित्रण? नारी शोषण का चित्रण किया है भाग एक में, ठीक। और जो दूसरा भाग है, दूसरा भाग कब आया? उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में। उन्नीस सौ ईस्वी में आया खुदा सही सलामत है का दूसरा भाग, जिसमें रविंद्र कालिया जी ने चुनावी राजनीति का सजीव अंकन किया है। कैसा अंकन? चुनावी राजनीति का सजीव अंकन किया है रविंद्र कालिया जी ने अपने उपन्यास खुदा सही सलामत है के दूसरे भाग में। ठीक है, ध्यान रखें, इसका पहला भाग उपन्यास का आया 1982 में, दूसरा भाग कब आया? तो दोस्तों उन्नीस सौ चौरासी में। ध्यान रखेंगे रविंद्र कालिया जी का उपन्यास। ठीक है, अगले उपन्यासकार हैं दोस्तों, ध्यान दें, दूधनाथ सिंह। ठीक है, यहाँ पर कुछ रचनाकार छोड़े गए हैं उपन्यासकार, ठीक है, उन्हें आप अपनी किताबों से देखेंगे जो महत्वपूर्ण हैं दोस्तों, लगता है कि जिनका प्रश्न पूछा जा सकता है तो उन्हीं रचनाकारों को इन वीडियोस में लिया गया है। ठीक है, जो दो चार छूट रहे हैं तो आप उन्हें अपनी किताबों से कर लें। ठीक है, ध्यान दें, दूधनाथ सिंह जी का उपन्यास है दोस्तों आखिरी कलाम। कौन सा? आखिरी कलाम। ठीक है, आखिरी कलाम और किसका था? तो ध्यान दें तो जायसी का उपन्यास भी था आखिरी कलाम। ठीक है, उपन्यास नहीं था, सॉरी विधा थी। ठीक, वो Aadikaal की रचना थी आखिरी कलाम। ठीक है, किसकी? जायसी की। यहाँ पर किसकी है? दूधनाथ सिंह का उपन्यास है आखिरी कलाम, जिसमें अब ध्यान से सुने कब आया? 2003 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है आखिरी कलाम। किसका है? दूधनाथ सिंह जी का उपन्यास है, जिसमें दूधनाथ सिंह जी ने बाबरी मस्जिद ध्वंस की घटना का चित्रण किया है। बाबरी मस्जिद ध्वंस की घटना का, दोस्तों बाबरी मस्जिद का ध्वंस किया गया था ना, ये कांड हुआ था बहुत ज्यादा, गोधरा कांड शायद उसी से संबंध है जहां तक है मैं सम, सही समझ रही हूं तो उन्नीस सौ चौरासी में घटना हुई थी। ठीक है, तो ध्यान दें, गौर करें, दूधनाथ सिंह जी का उपन्यास है आखिरी कलाम, 2003 में आया हुआ उपन्यास है, जिसमें दूधनाथ सिंह जी ने बाबरी मस्जिद ध्वंस, बाबरी मस्जिद ध्वंस की घटना का चित्रण किया है। ठीक है, ध्यान रखेंगे दोस्तों, बहुत ही गंभीर हादसा हुआ था, हादसा क्या घटना थी वो, एक सांप्रदायिक दंगो, सांप्रदायिक थी। ठीक है, तो आप कभी देखें तो पढ़ना, ठीक है, कभी मौका मिले तो बाबरी मस्जिद के बारे में पढ़ना। दोस्तों देखो, चाहे हम कोई भी हो, ठीक है, हम सबसे पहले इंसान हैं, तो ध्यान रखें कि एक दूसरे के साथ सबसे पहले इंसानों जैसा व्यवहार करें। ठीक है, फिर वह चाहे किसी भी धर्म के हो।
तो ध्यान रखें दोस्तों, मैं खासकर उन विद्यार्थियों को कहना चाहूंगी जो साहित्य के विद्यार्थी हैं, ठीक है ना, क्योंकि साहित्य ही एकमात्र ऐसा सब्जेक्ट है जो हमें इंसान बनाता है दोस्तों, ठीक है। बाकी सभी सब्जेक्ट आपको पैसा कमाना सिखाएंगे, ठीक है, लेकिन जो इंसान बनाना और जीने का सही सलीका सिखाएगा आपको वह साहित्य है, ठीक है। तो इसलिए ध्यान रखें कि सबसे पहले आपकी नज़र में इंसानियत होनी चाहिए, चाहे वह किसी भी वर्ग का, किसी भी धर्म का, कहीं का भी कोई भी व्यक्ति हो, ठीक है। एक दूसरे के लिए प्रेम भावना सबसे पहले होनी चाहिए और आदर और सम्मान, ठीक है ना। तो कभी भी किसी के कहने में ना आए, अपनी विवेक बुद्धि से, ठीक है, सही और गलत का चयन करें। खैर, अब चलते हैं अपने अगले उपन्यासकार पर, ध्यान देंगे दोस्तों। अगले उपन्यासकार हैं दोस्तों, ध्यान दें, गिरिराज किशोर। गिरिराज किशोर जी के उपन्यास हैं, गौर करें। इनका उपन्यास लोग कब आया? 1966 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है लोग, जिसमें गिरिराज किशोर जी ने यशवंत राय के द्वंद्व, एक उपन्यास में पात्र हैं यशवंत राय, उनके द्वंद्व, तनाव, अहंकार और संत्रास का चित्रण किया है, ठीक है। गिरिराज किशोर ने अपने उपन्यास लोग में यशवंत राय के द्वंद्व, तनाव, अहंकार और संत्रास का चित्रण किया है, ठीक है। 1966 में आया हुआ उपन्यास है गिरिराज किशोर जी का उपन्यास लोग। फिर है इनका अगला उपन्यास चिड़ियाघर। कब आया चिड़ियाघर? तो दोस्तों 1968 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है चिड़ियाघर, जिसमें गिरिराज किशोर जी ने रोजगार दफ्तर की जिंदगी का यथार्थ अंकन किया है। किसका अंकन किया है? रोजगार दफ्तर की जिंदगी का यथार्थ अंकन किया है गिरिराज किशोर ने। किसमें? अपने उपन्यास चिड़ियाघर में, ठीक है। फिर है इनका अगला उपन्यास यात्राएं। कौन सा? यात्राएं। कब आया? 1971 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है यात्राएं, जिसमें गिरिराज किशोर जी ने पति पत्नी के बीच की मानसिक दूरी का चित्रण किया है। एक बार फिर से सुने, गिरिराज किशोर जी ने अपने उपन्यास यात्राएं में पति पत्नी के बीच की मानसिक दूरी का चित्रण किया है। कब आया उपन्यास यात्राएं? तो दोस्तों 1971 में आया हुआ उपन्यास है गिरिराज कुमार किशोर जी का उपन्यास यात्राएं। फिर है इनका अगला उपन्यास जुगलबंदी। कौन सा? जुगलबंदी। कब आया? उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है जुगलबंदी, ठीक है, जिसमें गिरिराज किशोर जी ने अंग्रेजी सत्ता का अंत, ध्यान से सुने, अंग्रेजी सत्ता का अंत और कांग्रेस के रूप में नए सत्ता वर्ग के उदय का अंकन किया है। एक बार फिर से सुनेंगे, गिरिराज किशोर ने अपने उपन्यास जुगलबंदी में अंग्रेजी सत्ता का अंत और कांग्रेस के रूप में नए सत्ता वर्ग का, नए सत्ता वर्ग के उदय का अंकन किया है। कब आया उपन्यास? उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है जुगलबंदी। किसका है? गिरिराज किशोर जी का उपन्यास। फिर है इनका अगला उपन्यास कौन सा? दो। दो क्या है? एक उपन्यास है, कब आया? उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है गिरिराज किशोर जी का उपन्यास दो। फिर है इनका बहुत ही इंपॉर्टेंट उपन्यास इंद्र सुने। इंद्र सुने कब आया? उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है इंद्र सुने, जो कि फैंटेसी शैली में लिखा हुआ उपन्यास है। किस शैली में? फैंटेसी शैली में लिखा हुआ उपन्यास है गिरिराज किशोर जी का उपन्यास इंद्र सुने, ठीक है, उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है इंद्र सुने, ठीक है, ध्यान रखें फैंटेसी शैली में लिखा हुआ उपन्यास है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। फिर है दोस्तों इनका अगला उपन्यास दावेदार। कौन सा? दावेदार। कब आया? उन्नीस सौ उन्यासी में आया हुआ उपन्यास है गिरिराज किशोर जी का उपन्यास दावेदार, ठीक है, उन्नीस सौ उन्यासी, ध्यान रखें। फिर है इनका अगला उपन्यास यथा प्रस्तावित। यथा प्रस्तावित ये उपन्यास कब आया? उन्नीस सौ बयासी में आया हुआ उपन्यास है यथा प्रस्तावित, जिसमें गिरिराज किशोर जी ने, ध्यान से सुने, गिरिराज किशोर जी ने सरकारी कर्मचारियों, सरकारी कर्मचारियों के क्रूर, क्रूरता भरे व्यवहार का चित्रण किया है, ठीक है। तो फिर से सुने दोस्तों, गिरिराज किशोर जी ने अपने उपन्यास यथा प्रस्तावित में सरकारी कर्मचारियों के क्रूरता भरे, क्रूरता भरे व्यवहार का चित्रण किया है। कब आया उपन्यास? तो दोस्तों उन्नीस सौ बयासी में आया हुआ उपन्यास है गिरिराज किशोर जी का उपन्यास यथा प्रस्तावित। एक बार फिर से सुनेंगे इनके सभी उपन्यासों को, गौर करेंगे दोस्तों। गिरिराज किशोर जी का उपन्यास है लोग, कब आया? उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में। फिर आया चिड़ियाघर, कब आया? उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में। फिर आया यात्राएं, कब आया? उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में। फिर जुगलबंदी उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में। दो, दो क्या है? उपन्यास है गिरिराज किशोर जी का उपन्यास उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में। फिर है इंद्र सुने, इंद्र सुने 1978 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है, जो कि फैंटेसी शैली में लिखा हुआ उपन्यास है। ठीक, फिर है दावेदार। दावेदार कब आया? उन्नीस सौ नवासी में, सॉरी उन्नीस सौ उन्यासी में, ठीक है, उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। फिर है इनका अगला उपन्यास यथा प्रस्तावित, उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है। देखते हैं गिरिराज किशोर जी के अन्य उपन्यास। गौर करेंगे दोस्तों, गिरिराज किशोर जी का अगला उपन्यास है तीसरी सत्ता, उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में आया उपन्यास है तीसरी सत्ता, जिसमें गिरिराज किशोर जी ने आधुनिक नारी के दाम्पत्य संबंध में उत्पन्न जटिलताओं का अंकन किया है। किसका? एक बार फिर से सुने, गिरिराज किशोर ने तीसरी सत्ता उपन्यास में आधुनिक नारी के दाम्पत्य संबंध में उत्पन्न जटिलताओं का अंकन किया है। कब आया उपन्यास? उन्नीस सौ बयासी। फिर इनका अगला उपन्यास है परिशिष्ट। कौन सा? परिशिष्ट, जो कि उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है परिशिष्ट, जिसमें गिरिराज किशोर जी ने तकनीकी शिक्षा संस्थानों में, एक बार फिर से सुने, तकनीकी शिक्षा संस्थानों में हरिजन विरोधी वातावरण का चित्रण किया है। ठीक है, फिर से सुने, गिरिराज किशोर जी ने अपने उपन्यास परिशिष्ट, जो कि उन्नीस सौ चौरासी में आया हुआ उपन्यास है, जिसमें इन्होंने तकनीकी शिक्षा संस्थानों में हरिजन विरोधी वातावरण का चित्रण किया है। फिर है इनका अगला उपन्यास, कौन सा? असलाह। ठीक है, असलाह, ध्यान से सुने, अस, असला, असलाह नहीं होगा, ये असला, असला बारूद होता है ना, ये वो वाले असला की बात कर रहे हैं। ठीक है, तो ध्यान दे दोस्तों, यहाँ पर स्पेलिंग एरर है, हा पर आकार डंडा आएगा ना कि ला पर। ठीक है, तो ध्यान दे, असला, असला उपन्यास उन्नीस सौ सतासी में आया हुआ गिरिराज किशोर जी का उपन्यास है असला। ठीक है, जो कि वर्तमान दुनिया, ध्यान से सुने, जिसमें गिरिराज किशोर जी ने वर्तमान दुनिया में हथियार संग्रह की होड़ का चित्रण किया है। वर्तमान दुनिया में हथियार संग्रह की होड़ का चित्रण किया है गिरिराज किशोर जी ने अपने उपन्यास असला में। ठीक, फिर है इनका अगला उपन्यास अंतर्ध्वंस। अंतर्ध्वंस कब आया? उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है अंतर्ध्वंस, जिसमें गिरिराज किशोर जी ने तीसरी दुनिया के देशों की, तीसरी दुनिया के देशों की युवा प्रतिभाओं के अमानवीय शोषण का अंकन किया है। ठीक है, एक बार फिर से सुने, गिरिराज किशोर ने अपने उपन्यास अंतर्ध्वंस में, जो कि 1990 में आया हुआ उपन्यास है, इसमें तीसरी दुनिया के देशों की युवा प्रतिभाओं के अमानवीय शोषण का अंकन किया है। ठीक, फिर है इनका अगला उपन्यास दोस्तों ढाई घर। ठीक है, ढाई घर। ठीक है, कब आया उपन्यास ढाई घर? तो दोस्तों 1991 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है गिरिराज किशोर जी का उपन्यास ढाई घर। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूछा भी गया है। ठीक, 1991 में आया हुआ उपन्यास है जिसमें गिरिराज किशोर जी ने समाज, मनुष्य और प्रतिष्ठानों के बदलते रिश्तों का चित्रण किया है। किसका चित्रण? तो दोस्तों समाज, मनुष्य और प्रतिष्ठानों के बदलते रिश्तों का चित्रण किया है गिरिराज किशोर जी ने अपने उपन्यास ढाई घर में। कब आया उपन्यास? 1991 में आया हुआ उपन्यास है। फिर है इनका अगला उपन्यास कौन सा? ध्यान दे दोस्तों, इनका अगला उपन्यास है यातना घर। कौन सा? यातना घर। कब आया? तो दोस्तों उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी में आया हुआ इनका उपन्यास है यातना घर। किसका? गिरिराज किशोर जी का। फिर है इनका बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट उपन्यास कौन सा? पहला गिरमिटिया। पहला गिरमिटिया कब आया दोस्तों? 1999 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है गिरिराज किशोर जी का उपन्यास पहला गिरमिटिया, जिसमें गिरिराज किशोर जी ने महात्मा गांधी के जीवन चरित्र को आधार बनाया है। ठीक है, तो महात्मा गांधी के जीवन चरित्र पर आधारित उपन्यास है पहला गिरमिटिया। किसका उपन्यास है? गिरिराज किशोर जी का उपन्यास है, 1999 में आया हुआ उपन्यास है। ठीक, फिर है इनका अगला उपन्यास कौन सा? एक आग दरिया है। एक आग दरिया है, ये उपन्यास कब आया? तो दोस्तों 2007 में आया हुआ उपन्यास है एक आग दरिया है, 2007 ईस्वी। ठीक है, ध्यान रखेंगे। फिर आया इनका उपन्यास कौन सा? साहब। साहब उपन्यास किसका है? गिरिराज किशोर जी का उपन्यास है। एक बार फिर से सुनेंगे सभी उपन्यासों को, गौर करेंगे दोस्तों गिरिराज किशोर जी के उपन्यासों पर। इनका उपन्यास तीसरी सत्ता 1982 ईस्वी में आया उपन्यास है। फिर है परिशिष्ट उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में। फिर आया असला, असला आया उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में। फिर है अंतर्ध्वंस 1990 ईस्वी में। फिर आया ढाई घर उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में। फिर है यातना घर उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी में। फिर है पहला गिरमिटिया 1990 ईस्वी में। फिर है महात्मा गांधी के जीवन चरित्र पर, अच्छा ये है कि पहला गिरमिटिया उन्नीस ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है, जो कि महात्मा गांधी के जीवन चरित्र पर आधारित उपन्यास है, गिरिराज किशोर जी का उपन्यास पहला गिरमिटिया। ठीक, फिर है इनका अगला उपन्यास एक आग दरिया है। एक आग दरिया है कब आया? 2007 ईस्वी में आया हुआ उपन्यास है एक आग दरिया है। फिर है इनका उपन्यास साहब। किसका? गिरिराज किशोर जी का उपन्यास साहब। तो ये सभी उपन्यास थे किसके दोस्तों? गिरिराज किशोर जी के, ध्यान रखेंगे। तो दोस्तों हमारा आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है। Thanks for watching. अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद दोस्तों।